नमस्कार, आपका दिन शुभ हो। इसी आशा और शुभकामनाओं के साथ मेरा यूट्यूब चैनल सुविधा 2010 में आपका तहे दिल से अभिनंदन करता हूं। मैं हूं रविकांत भगत। इस वीडियो में आज मैं आपको बताऊंगा Learnytic App कैसे डाउनलोड करेंगे और उस ऐप में कैसे registration करेंगे, इसके बारे में विस्तृत चर्चा भी करेंगे। Learnytic App के बारे में पहले से ही मेरा एक वीडियो बना हुआ है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप चाहे तो उसे देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि मेरा नया नया वीडियो अपलोड होते ही आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए सबसे पहले चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर और Play Store से डाउनलोड करते हैं Learnytic App. Learnytic App में क्लास 9 से 12 तक के संशोधित अध्ययन सामग्री, ई पुस्तक, अभ्यास परीक्षण एवं छात्रों के प्रदर्शन रिपोर्ट और उपचारात्मक शिक्षण सामग्री उपलब्ध होगा। ये Learnytic App आपको Play Store में उपलब्ध है, जहां Play Store से डाउनलोड करके हम आपको दिखाते हैं। चलिए, ये जो है देख लीजिए, Learnytic App जो है ये Play Store में इस तरह से दिखेगा। यहाँ आप क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल के पश्चात आपको इस तरह से एक प्रीफेस दिखेगा। प्रीफेस में आपको यहाँ नीचे गेट स्टार्टेड है, इस गेट, गेट स्टार्टेड में टच कर देना है। जैसे ही टच कीजिएगा एक दूसरा पेज खुलेगा जो इस तरह का होगा, जिसमें आपका दो ऑप्शन होगा, एक साइन अप और साइन इन। ये साइन इन उन लोगों के लिए है जो पहले से रजिस्टर्ड है, लेकिन आपको ये पहली बार इस ऐप का उपयोग कर रहे हैं तो इसलिए आपको क्या करना होगा, साइन अप करना होगा। तो ये साइन अप बटन में आप टच कर दीजिए। टच करते ही आपको एक दूसरा पेज खुलेगा जो इस तरह से दिखेगा, जो एक टीचर के लिए है और दूसरा स्टूडेंट के लिए है। ये तो आप ये स्टूडेंट के लिए बताया जा रहा है, तो आप स्टूडेंट है तो इस जगह पर आप टच कर दीजिए। जैसे ही टच कीजिएगा और एक नया पेज खुलेगा जिसमें आपको क्या-क्या देना है। इसमें देख लीजिए, एक यूजर नेम देना है, जैसे आपका नाम है, नाम के साथ कुछ संख्या या जो भी हो अपने आप दे सकते हैं, लेकिन कम से कम 8 वर्ड और लेटर के साथ होना चाहिए। उसके बाद जो दूसरा है इसमें नेम देना का पूरा नाम, ये उसके बाद ईमेल और स्कूल यूडाइस कोड, ये तीन जिस स्कूल में आप पढ़ रहे हैं उस स्कूल का यूडाइस कोड डालना है। डालने के बाद आपको ये नेक्स्ट कर देना है, जहां देख लीजिए ये नेक्स्ट है। उसके बाद एक दूसरा पेज खुलेगा जो ये दूसरा इमेज में दिखाया जा रहा है। सबसे पहले आपको ये क्लास, इसमें क्लास का सिलेक्ट करना है, उसके बाद आपका सेक्शन, क्लास और सेक्शन सिलेक्ट करने के बाद करना है आपका मोबाइल नंबर यहाँ एंट्री कर देना है, ठीक है। मोबाइल नंबर एंट्री करने के पश्चात आपको जेंडर सिलेक्शन करना है, मेल या फीमेल में। अगर आप मेल है या फीमेल है जो भी हो, यहाँ सिलेक्ट करने के बाद देख लीजिए यहाँ साइन अप का ऑप्शन है, साइन अप कर सकते हैं। अगर आपको कुछ त्रुटि अनुभव हो रहा है तो आप इसमें नीचे जो बैक बॉटम दिया हुआ है, इस बैक बॉटम से बैक भी हो सकते हैं। तो चलिए यहाँ साइन अप करके दिखाते हैं, ठीक है। साइन अप करने के बाद आपको एक नया पेज खुलेगा जो इस तरह का होगा। इसमें देख लीजिए साइन अप जैसे ही कीजिएगा, आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल है उस मोबाइल में एक ओटीपी आएगा। ये चार डिजिट का होगा। ये ओटीपी आपको यहाँ टाइप करना है। टाइप करने के पश्चात ये आपको क्या करना है, ये वेरीफाई कर देना है, ठीक है। अगर आपका ओटीपी नहीं आता है तो ये रिसेंट ओटीपी में क्लिक करके आप दोबारा ओटीपी मंगा सकते हैं, ठीक है। जैसे ही दोबारा ओटीपी मंगाए या पहली बार में ही वेरीफाई हो जाता है तो एक दूसरा पेज खुलता है जो इस तरह से है। आपको इंटर, इंटर पासवर्ड और री इंटर पासवर्ड, एक पासवर्ड तैयार करना होगा जो आपके अनुकूल होगा, जो अपने हिसाब से होगा, जो आप याद रख सकते हैं, वैसे पासवर्ड डाल, डालना होगा। फिर एक पासवर्ड री इंटर करना होगा, यानी कि दो बार इसलिए लिया जाता है कि आप सही से आप पासवर्ड को इंटर कर रहे हैं कि नहीं, ठीक है। उसके बाद क्या है कि आप इस साइन अप में क्लिक कर दीजिए। जैसे ही साइन अप में क्लिक कीजिएगा एक और नया पेज खुलेगा जो इस तरह से होगा, ठीक है। ये पूछा जाएगा इसमें आपका चूज इंटरेस्ट, आपका किसमें किसमें इंटरेस्ट है, कम से कम पाँच और अधिक से अधिक आप जितना भी ले सकते हैं। जैसे आप स्पोर्ट में है या आर्ट्स में है या जो भी हो, आपका सिनेमा देखना, म्यूजिक सुनना, जो भी हो, इसमें आप पांच क्षेत्रों को कम से कम टच कर लेना है, अधिक से अधिक ले भी सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या है, नेक्स्ट कर देना, देख लीजिए ये नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। ये पांच क्षेत्र, पाँच छः जो भी चुनाव करने के बाद आप नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद आपको और एक दूसरा पेज खुलेगा जिसमें लिख पूछा जाएगा स्पेंड लर्निंग, यानी कि आप कितना समय इस ऐप को दे सकते हैं। मिनिमम जो है ना पंद्रह minute, thirty minutes, forty five minutes और सिक्सटी मिनट्स। तो जो जैसा है इसमें थर्टी मिनट्स दिखाया गया है, जैसा है आप अपना कर सकते हैं। उसके बाद ये देख लीजिए यहाँ डन बॉटम जो है, ये डन बॉटम में क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद एक दूसरा और पेज खुलेगा चलिए दिखाते हैं। ये आपका काम हो गया। उसके बाद आपका डैशबोर्ड दिखेगा। डैशबोर्ड जो है ना, आप इस मोबाइल पर यानी कि इस ऐप पर आप कितना दिन काम किए हैं, क्या काम किए हैं, कितना घंटा काम किए हैं, ये पूरा डैशबोर्ड में आपको दिखेगा। हम आपको जूम करके थोड़ा सा दिखा दे रहे हैं। देखिए ये 4 नवंबर का दिखा रहा है कि आप 2.3 आवर्स टाइम स्पेंड, कंटेंट कितना कंटेंट देखे हैं, देख लीजिए ये कितना कंटेंट देखे हैं वो दिखा रहा है, कितना टॉपिक आप कवर किए हैं वो है, और कितना टाइम आप स्पेंड किए हैं ये है। उसके बाद आप और भी दिखाया जा रहा है, देख लीजिए आप कितना टेस्ट अटेम्प्ट किए हैं और इसमें एवरेज परफॉर्मेंस क्या रहा है, ये एवरेज परफॉर्मेंस भी है और टेस्ट असाइन भी इसमें दिखाया जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से आप यहाँ पूरा डिटेल देख सकते हैं, evaluate your learning, E B A, content assignment और एनालिटिक। तो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। इसके बाद देख लीजिए इसमें सब्जेक्ट भी है, तो देखिए आप दूसरा डैशबोर्ड में देखते हैं, देख लीजिए इसमें है आपका, देख देखिए मैथ में आप क्या कीजिए हैं, 40% सबमिटेड है, केमिस्ट्री में नो सबमिशन है, यानी कि जो भी कीजिएगा आपको यहाँ पूरा रिकॉर्ड होते जाएगा। इसलिए आप इसमें देख लीजिए और एनालिटिक भी है, आपका इंग्लिश में कितना परफॉर्मेंस है देख लीजिए, परफॉर्मेंस है इंग्लिश में, है ना, ये हिंदी में, मैथ्स में, साइंस में, है ना, और असाइनमेंट सबमिटेड किसमें किसमें आप कितना असाइनमेंट सबमिट किए हैं वो भी डिटेल आपको यहाँ देखने को मिलेगा। यानी कि आप जो भी काम कीजिएगा आपका सब कुछ यहाँ रिकॉर्ड रहेगा। जैसे आप सोच लीजिए ये हिंदी है, आप कितना कब खोले हैं या किस तारीख को खोले हैं और कितना परफॉर्मेंस किए हैं, इंग्लिश में कब खोले हैं उसका कितना परफॉर्मेंस है, सब यहाँ होगा। अगर आपका होमवर्क है कि नहीं ये भी देखिएगा, देख लीजिए यहाँ लिख रहा है नो होमवर्क, यानी कि आपके पास होमवर्क नहीं है। अगर होमवर्क पेंडिंग है तो यहाँ होमवर्क पेंडिंग में भी दिखेगा, ठीक है। चलिए इसके बाद और एक डैशबोर्ड देखते हैं। जैसे इसमें मॉड्यूल पर क्लिक करने पर उपयोगकर्ता कॉन्डम को मुख्य पृष्ठ पर नेविगेट किया जाएगा, यानी कि आप इसमें जो भी मॉड्यूल आएगा इसमें आप क्लिक जैसे कीजिएगा, जैसे है देखिए कंप्यूटर है, ये कंप्यूटर है, ये साइंस है, ये विज्ञान है हिंदी में, और ये आपका इंग्लिश है, तो जो भी है जैसा है इसमें टच कीजिएगा तो आपका मोबाइल में ये सब दिखने लगेगा, ठीक है। उसके बाद देख लीजिए स्क्रॉल करने स्क्रॉल करने पर दो अलग अलग टैब सूचीबद्ध हो जाएगा, ठीक है। जैसे आप सब्जेक्ट को चॉइस किए वो अपना वो स्क्रीन पर देखने लगेगा। उसके बाद सबसे अधिक देखे गए टैब में वीडियो की एक सूची भी आपको प्रदर्शित होगा। यहाँ देख लीजिए most watch and watch list, इसमें अगर जो भी दिखे ज़्यादा दिखे उसका भी आएगा और जो लिस्ट बनाए हैं वो भी आपको यहाँ सूची में रहेगा। तो इस तरह से आप अगर देखिएगा कि किसी विषय का चयन करने पर उपयोगकर्ता को एक विशेष रूप से अध्ययन की पूरी सूची दिखाई देगा, ठीक है। यानी कि आप ये जो है पूरा सूची है, देख लीजिए, जहाँ जहाँ जैसे ऊर्जा स्वरूप एवं स्रोत, ऊर्जा का स्रोत, ऊर्जा के प्रकार एवं स्वरूप जो भी है देखिएगा इसमें सब आपका दिखने लगेगा, ठीक है। आगे चलते हैं हम लोग। टॉपिक चुनने के बाद अगर टॉपिक कंटेंट के विवरण के साथ अगर आप ये टच कर देते हैं तो ये वीडियो भी आपका यहाँ प्ले होगा या ई बुक भी आप इसमें से पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट स्टेप में जाते हैं और आपका उपयोगिता नीचे स्क्रॉल करने पर ई बुक भी पढ़ सकते हैं, यानी कि आप अगर इसको मोबाइल को स्क्रॉल कीजिएगा तो ई बुक भी दिखेगा, आप अपना चॉइस के हिसाब से ई बुक भी पढ़ सकते हैं। तो आगे चलिए देखिए, ये वीडियो विवरणी भी आएगा। अगर वीडियो में वॉच लिस्ट आइकॉन आएगा जिसमें आप कुछ भी सवाल भी कर सकते हैं और इसका सेव करने की भी अनुमति दिया जाता है, यानी कि आप इसमें वीडियो के, के साथ साथ आप कुछ प्रश्न भी पूछ सकते हैं, ठीक है। आगे चलते हैं, चलिए देखिए असाइनमेंट। असाइनमेंट क्या है कि ये मूल्यांकन मॉड्यूल में छात्र द्वारा स्वयं बनाया गया या उसे सौंपा गया साप्ताहिक परीक्षण उपलब्ध होगा, यानी कि आप वीकली टेस्ट जो देंगे उसका भी यहाँ रिकॉर्डेड रहेगा। देख लीजिए आप यहाँ क्रिएट टेस्ट यानी कि टेस्ट क्रिएट भी कर सकते हैं अपने इच्छा के अनुसार। तो चलिए आगे और देखते हैं असाइनमेंट के बारे में। जो असाइनमेंट सिलेबस के उपलब्ध विषयों के अध्यायों के कस्टम निर्मित परीक्षण के लिए बनाया गया है, जो आप अपना विषय के साथ साथ ये अपने टेस्ट भी दे सकते हैं। देख लीजिए क्रिएट टेस्ट, आप टेस्ट कितना अटेम्प्ट किए हैं, कितना एवरेज है, परफॉर्मेंस टॉपिक सब दिया हुआ है, ठीक है। तो इस तरह से आप देख लीजिए यहाँ असाइनमेंट का परीक्षण, परीक्षण बनाने के लिए आप इसमें भी वही है कि आप जो जो असाइनमेंट दिए हैं, कम से कम दो असाइनमेंट एक साथ दिया गया है, देख लीजिए दो अध्ययन का चयन कर सकते हैं, है ना, और इसका असाइनमेंट टेस्ट भी दे सकते हैं। अगर आप चाहे तो इसको बेक भी कर सकते हैं या क्रिएट टेस्ट करके आगे भी जा सकते हैं, ठीक है। इस तरह से आपको देख लीजिए यहाँ स्टार्ट टेस्ट जब दीजिएगा तो यहाँ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के लिए है फोर्टी मार्क्स, ठीक है। ये टाइम लिमिट्स भी है, देख लीजिए टाइम लिमिट्स भी ये दिखा हुआ है, है ना। फोर्टी क्वेश्चन है, आप जो भी ये क्वेश्चन देख लीजिए, यहाँ टेस्ट रूल भी बताया गया है, टेस्ट किस तरह से दीजिएगा, और यहाँ आप थोड़ा सा दीजिए, देखिए ये टेस्ट को स्टार्ट करने के लिए इस बटन को दबाना है। जैसे ही आप टेस्ट स्टार्ट कीजिएगा एक पेज आएगा, उस पेज में सोच लीजिए आपका इस तरह से एक क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन को जहां सही आंसर आए आप उसको टच करके कलर कर सकते हैं। अगर सोच लीजिए और फिर अंत अंत में क्या है, ये टेस्ट को सबमिट भी कर सकते हैं। अगर इसमें आपको कुछ गलत आंसर लगता है कि ये इसका इस क्वेश्चन का गलत आंसर है, तो उसको आप करेक्शन के लिए भी आगे उसका दे सकते हैं। मतलब इसमें आप उसको सुधारने के लिए भी यहाँ कुछ आपको लिख के सबमिट कर सकते हैं, देख लीजिए रिपोर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप यहाँ एक ही मंच में हर चीज़ का आपको समाधान भी मिल जाएगा। उसके बाद देख लीजिए, परीक्षण का प्रयास करने के बाद उपयोगकर्ता को उसका परीक्षण रिपोर्ट भी प्रदर्शित होगा। अगर सोच लीजिए आप टेस्ट दे दिए हैं और आपको उसका रिपोर्ट देखना है तो ये देख लीजिए, विज्ञान है क्लास टेन है ना, time, test name, science, date भी है और कितना आप परसेंटेज मिला है आपको। और इसमें देख लीजिए कौन सा क्वेश्चन है, क्या कलर के हिसाब से आपका राइट और रॉन्ग भी दिखाई देगा। इसके बाद आप कौन सब्जेक्ट में दिए वो भी रहेगा। इस तरह से आप अपना कोई भी सब्जेक्ट का टेस्ट भी ऑनलाइन दे सकते हैं। इस इसके बाद देख लीजिए, मूल्यांकन के भाग के रूप में उपयोगकर्ता को किसी विषय में आगे सुधार करने के लिए सुझावित अध्ययन सामग्री प्रदान की जाती है, यानी कि सजेस्टेड स्टडी मटेरियल दिया जाता है जो आप क्लिक करके उसको पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। इसमें आपको क्या है देख लीजिए, यहाँ एनालिटिक है, मतलब आपका पूरा हिसाब किताब भी रखा जाएगा। टेस्ट असाइंड, टेस्ट अटेम्प्ट और एवरेज परफॉर्मेंस। जैसे गणित में है, गणित में है और क्रिएटेड का क्रिएट किए हैं, अच्छा उसके बाद जो भी हो इसमें देख लीजिए विज्ञान का भी हो। इस तरह से आप विषयवार टेस्ट भी उसको क्रिएट करके आगे जा सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। तो इस तरह से आपको ये Learnytic App बहुत ही उपयोगी है, इसलिए आप तुरंत इसको लॉगिन साइन अप करके लॉगिन कर लीजिए और स्टडी शुरू कर दीजिए। अगर सोच लीजिए आप जिस विद्यालय में पढ़ रहे हैं उस विद्यालय का यहाँ लिस्टेड नहीं है, तो आप अपने एचएम यानी कि प्रधान शिक्षक से बात करके इसको लिस्टेड करा लीजिए और आपने इस अपना।